Hi everyone, this is Deepshikha from Nurturing Minds and today we are going to continue chapter 5 of Flamingo book of class 12th, Indigo by Louis Fischer. Last videos में हमने पढ़ा था कि गांधी जी को ऑफिशियल नोटिस मिलता है कि वो चंपारण छोड़ के चले जाएं, तो गांधी जी उस ऑर्डर को डिसोबे करते हैं, उसे नहीं मानते हैं, जिसके कारण उन्हें कोर्ट में बुलाया जाता है। और अगले दिन जब उन्हें कोर्ट में बुलाया जाता है तो बहुत सारे पीजेंट्स, बहुत सारे फार्मर्स वहाँ पर कोर्ट के बाहर इकट्ठे हो जाते हैं और जो ब्रिटिशर्स हैं, जो ऑफिसर्स हैं, वो ये सब देखकर बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं कि इन्हें कैसे यहाँ से हटाएं। तो उन्हें फार्मर्स को कंट्रोल करने के लिए गांधी जी की हेल्प लेनी पड़ती है। जब गांधी जी अंदर कोर्ट में जाते हैं, उन पे ट्रायल चलाया जाता है, तो जो जज होते हैं वो कोई प्रॉपर डिसीजन नहीं ले पाते और वो कुछ टाइम के लिए गांधी जी को लिबर्टी पर छोड़ देते हैं, उन्हें फ्री रहने का ऑर्डर दे देते हैं। चलिए अब इसके आगे देखते हैं what happens in the chapter. Rajendra Prasad, Brij Kishore Babu, Maulana Mazhar ul Haq and several other prominent lawyers had arrived from Bihar. जब गांधी जी को कोर्ट का ऑर्डर ना मानने के जुर्म में फ्री कर दिया गया, तब राजेंद्र प्रसाद, ब्रिज किशोर बाबू, मौलाना मजहर उल हक और बहुत सारे प्रोमिनेंट लॉयर्स, प्रोमिनेंट मीन्स बहुत ही जो फेमस है, जो बहुत ही ग्रेट है, बहुत ही बड़े lawyers had arrived from Bihar, वो बिहार से आए। They conferred with Gandhi, conferred means discussed. उन्होंने गांधी जी के साथ डिस्कस किया। What would they do if he was sentenced to prison? Gandhi asked. Gandhi ji ने उनसे पूछा कि अगर गांधी जी को जेल हो जाती है तो वो क्या करेंगे, वो सारे लॉयर्स क्या करेंगे। Why? The senior lawyer replied, they had come to advise and help him. If he went to jail, there would be nobody to advise and they would go home. तभी सीनियर लॉयर ने जवाब दिया कि हम आपको एडवाइस करने, आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर आए हैं, अगर आप ही जेल चले जाएंगे तो हम यहाँ पर रह के क्या करेंगे, हम सब यहाँ से चले जाएंगे। What about the injustice to the sharecroppers, Gandhi demanded. तभी गांधी जी ने डिमांड किया कि क्या हम सब मेरे लिए काम कर रहे हैं या फिर उन शेयर क्रॉपर्स की हेल्प के लिए कर रहे हैं। तो अगर उनके साथ जो इनजस्टिस हो रहा है, जो उनके साथ अनफेयरनेस शो किया जा रहा है, उसके लिए हम क्या कर रहे हैं। The lawyers withdrew to consult, और तभी सभी लॉयर्स एक दूसरे के साथ कंसल्ट करने लगे। Rajendra Prasad has recorded the upshot of their consultation. जो भी लॉयर्स एक दूसरे से कंसल्ट कर रहे थे, डिस्कस कर रहे थे, उसका अपशॉट मीन्स कंक्लूजन, उसका कंक्लूजन राजेंद्र प्रसाद ने रिकॉर्ड किया। They thought amongst themselves that Gandhi was totally a stranger and yet he was prepared to go to prison for the sake of the peasants.
उन्होंने सोचा उन सभी के बीच में गांधी एक ऐसे इंसान है जो किसी दूर प्लेस से आए हैं, बिल्कुल स्ट्रेंजर हैं उनके लिए, और फिर भी वो उन पीजेंट्स के लिए, फार्मर्स की भलाई के लिए जेल तक जाने के लिए रेडी हैं। If they on the other hand being not only residents of the adjoining district but also those who claim to have served these peasants should go home, it would be shameful desertion. और फिर वो सोचते हैं कि अगर हम लॉयर्स जो ना सिर्फ आसपास के डिस्ट्रिक्ट में रहने वाले हैं बल्कि हमने इन पीजेंट्स को सर्व भी किया है, हमने इनके लिए काम भी किया है, हमने इनकी हेल्प की है, इनके केस लड़े हैं इंग्लिशमैन के अगेंस्ट, अगर हम ही इन्हें छोड़ के घर चले जाएंगे तो ये बहुत ही शेमफुल होगा, ये बहुत ही शर्म वाली बात होगी। They accordingly went back to Gandhi and told him that they were ready to follow him into jail. वो ये सब डिस्कस करने के बाद गांधी के पास जाते हैं और उन्हें बोलते हैं कि हम आपको फॉलो करने के लिए रेडी हैं, हम आपके साथ में जेल आने के लिए रेडी हैं। The battle of Champaran is won, he exclaimed. और ये सब सुनने के बाद गांधी जी मुस्कुराते हुए बोले कि चंपारण की जो लड़ाई है वो हम जीत चुके हैं, क्योंकि अभी तक सभी लोग इंग्लिश मैन से इतना ज्यादा डरते थे कि उनके अगेंस्ट कोई भी खड़ा नहीं होना चाहता था, चाहे वो लॉयर्स ही क्यों ना हो और चाहे वो पीजेंट्स ही क्यों ना हो। लेकिन अब जब वो सब मिलकर इस लड़ाई को लड़ने के लिए रेडी हो गए हैं तो इस बात के लिए गांधी जी ने बोला कि हम लड़ाई को पहले ही जीत चुके हैं। Then he took a piece of paper and divided the group into pairs and put down the order in which each pair was to court arrest. फिर उन्होंने एक पेपर लिया, उस पे कुछ ग्रुप्स के नाम लिखे, उनको डिवाइड किया और उन सभी को ऑर्डर दिया कि किस तरीके से उन्हें कोर्ट अरेस्ट होना है, उन सभी को अब जेल में जाना है। Several days later, Gandhi received a written communication from the magistrate informing him that the lieutenant governor of the province had ordered the case to be dropped. Dropped means to come to an end, कि हम उस केस को खत्म कर दें, फिनिश कर दें। अब कुछ दिनों के बाद गांधी जी को एक रिटन कम्युनिकेशन, एक रिटन लेटर मिलता है जो मैजिस्ट्रेट की तरफ से है और वो उन्हें इन्फॉर्म कर रहे हैं कि लेफ्टिनेंट गवर्नर उस प्रोविंस के, उस स्टेट के जो भी लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, उन्होंने ऑर्डर दिया है कि इस केस को हम यही खत्म कर रहे हैं। Civil disobedience had triumphed. Triumphed means succeeded. ये जो सिविल डिसओबीडियंस किया था उन्होंने, मीन्स जो कोर्ट का ऑर्डर नहीं माना था उन सभी ने मिलकर वो चीज क्या हो गई है, अब जीत गए हैं, वो इस चीज को लेकर सक्सेसफुल हो गए हैं। The first time in modern India, और मॉडर्न इंडिया में ये उनकी पहली जीत थी जो किसके अगेंस्ट थी, ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट थी। Gandhi and the lawyers now proceeded to conduct a far-flung inquiry into the grievances of the farmers. Far-flung means widely distributed, जो बहुत दूर तक फैली हुई है ऐसी inquiry. And grievances means complaints, जो भी farmers की problems थी। तो गांधी और लॉयर्स ने अब एक इंक्वायरी कंडक्ट की जो बहुत दूर तक फैली हुई थी।
और जिसमें फार्मर जो थे वो अपनी कंप्लेंट्स दे सकते थे, अपनी जो भी उनको प्रॉब्लम्स वो फेस कर रहे थे वो बता सकते थे। Depositions by about 10,000 peasants were written down and notes made on the on other evidences. Around 10,000 farmers ने अपनी स्टेटमेंट्स दी, रिटर्न में दिया और उनके साथ में प्रूफ्स भी दिए। डॉक्यूमेंट्स वर कलेक्टेड, सभी डॉक्यूमेंट्स को कलेक्ट किया गया। The whole area throbbed with the activity of the investigators. पूरे एरिया में जो भी फार्मर्स की कंप्लेंट्स थी उनको लेकर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो गई। And the area throbbed, throbbed means beat rapidly. जो पूरा एरिया था उसमें यही हलचल मची हुई थी, तो वो एक तरीके से बहुत ज़्यादा शोर, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशंस हो रही थी वहाँ पे। And the vehement protest of the landlords. Landlords कौन थे? ब्रिटिशर्स थे। वो फार्मर्स के साथ बहुत ज़्यादा अत्याचार कर रहे थे एक तरीके से, तो इसलिए वो भी फोर्सफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे कि ऐसा ना हो, हमारे अगेंस्ट इंक्वायरी ना हो। In June Gandhi was summoned to Sir Edward Gait, the Lieutenant Governor. और जून में गांधी जी को ऑर्डर आया मिलने के लिए, लेफ्टिनेंट गवर्नर ने उन्हें बुलाया था, सर एडवर्ड गेट ने। Before he went, he met leading associates and again laid detailed plans for civil disobedience if he should not return. अब उन्हें कोर्ट की तरफ से, लेफ्टिनेंट गवर्नर की तरफ से एक ऑर्डर आया था, तो इसलिए उन्होंने वहां जाने से पहले वो लीडिंग एसोसिएट्स मीन्स उनके जो पार्टनर्स बन चुके थे उनसे वो मिलते हैं और फिर से एक डिटेल्ड प्लान बनाते हैं सिविल डिसोबीडियंस का, कि अगर वो वहां, वहां से वापस नहीं आते हैं तो उन लोगों को क्या करना है। Gandhi had 4 protracted interviews with the Lieutenant Governor, who as a result appointed an official commission of inquiry into the indigo sharecroppers situation. अब जब गांधी जी को लेफ्टिनेंट गवर्नर ने बुलाया तो वहां पर उनके 4, uh, protracted, protracted means long lasting, बहुत बड़े बड़े इंटरव्यूज हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ, और इसका रिजल्ट क्या हुआ कि उन्होंने एक ऑफिशियल कमीशन की इंक्वायरी बिठा दी Indigo शेयर क्रॉपर्स की सिचुएशन में। The commission consisted of landlords, government officials and Gandhi as a sole representative of the peasants. Consisted means उसके अंदर क्या क्या था, उस कमी जो उन्होंने कमीशन की इंक्वायरी बिठाई थी उस कमीशन में कौन कौन लोग थे? लैंडलॉर्ड्स थे मीन्स इंग्लिशमैन, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स थे मीन्स ब्रिटिशर्स की गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स, एंड गांधी, और गांधी अकेले थे as the sole, sole means only, as the only representative of the peasants. Gandhi remained in Champaran for an initial uninterrupted period of 7 months and then again for several shorter visits. Uninterrupted means continuous, जिसमें कोई इंटरप्शन नहीं है, बिना रुकावट के। तो गांधी जी स्टार्टिंग में बिना रुकावट के कॉन्टिन्यूस पीरियड 7 मंथ्स तक चंपारण में रहे और उसके बाद वो कुछ कुछ टाइम के लिए वहां पर आते थे।
The visit undertaken casually on the entreaty of an unlettered peasant in the expectation that it would last a few days occupied almost a year of Gandhi's life. Entreaty means request, unlettered means not well educated. ये जो विजिट थी गांधी जी ने कैजुअली ले ली थी, किसकी रिक्वेस्ट पे? एंट्रीटी मीन्स रिक्वेस्ट। एक पीजेंट ने रिक्वेस्ट की थी, राजकुमार शुक्ला ने, उन्होंने रिक्वेस्ट की थी, जो बहुत ज़्यादा एडुकेटेड भी नहीं थे, ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, और गांधी जी को एक्सपेक्टेशन था कि ये कुछ ही दिन की प्रॉब्लम होगी उनकी और फिर सब कुछ सॉर्ट आउट हो जाएगा। But it occupied a year of Gandhi's life. The official inquiry assembled a crushing mountain of evidence. Crushing mountain of evidence means a large number of evidences. बहुत सारे एविडेंस उन्हें मिले जब इंक्वायरी की गई against the big planters. Big planters यहाँ पर थे इंग्लिशमैन जो फार्मर्स को अपनी ज़मीन एज अ रेंट देते थे और उनसे Indigo की खेती करवाते थे। तो उनके अगेंस्ट बहुत सारे प्रूफ मिले and when they saw this they agreed in principle to make refund to the peasants. और जब उन्होंने देखा कि हमारे अगेंस्ट इंक्वायरी में इतने सारे प्रूफ मिल चुके हैं तो वो रेडी हो गए पीजेंट्स को उसका रिफंड देने के लिए, कुछ अमाउंट देने के लिए। But how much must we pay, they asked Gandhi. उन्होंने गांधी जी से पूछा कि हमें कितना पे करना पड़ेगा। They thought he would demand repayment in full of the money which they had illegally and deceitfully extorted from the sharecroppers. He asked only 50%. अब इंग्लिशमैन जो थे, प्लांटर्स जो थे, वो सोच रहे थे कि गांधी जी शायद डिमांड करेंगे कि हमने जो भी पैसा इलीगली और डिसीटफुली मीन्स चीटिंगली, चीटिंग करके धोखाधड़ी से एक्सटॉर्ट किया, एक्सटॉर्टेड मीन्स ऑब्टेन्ड फोर्सिबली, जो हमने फोर्सिबली धोखाधड़ी से इनसे पैसा निकाला है शेयर क्रॉपर से, हमें वो सारा का सारा फुल रीपेमेंट करना पड़ेगा। बट गांधी जी ने सिर्फ 50% की डिमांड की। There he seemed adamant. Adamant means determined, firm, but यहाँ पर वो बहुत ही फर्म लग रहे थे अपनी बातों में। जो उन्होंने 50% की डिमांड की वो इससे बिल्कुल भी हटने वाले नहीं थे। Writes Reverend J. Z. Hodge, a British missionary in Champaran who observed the entire episode at close range. ये लिखा था रेवरेंड जे जी हॉज ने, जो एक ब्रिटिश मिशनरी थे, चंपारण आए हुए थे, और उन्होंने ये सारा एपिसोड, ये सारा इंसिडेंट बहुत ही क्लोजली जज किया था, बहुत ही क्लोजली ऑब्जर्व किया था। तो उन्होंने बताया कि गांधी जी उस टाइम बहुत ही ज़्यादा फर्म हो गए थे, अपनी बात से बिल्कुल भी हिल नहीं रहे थे कि उन्हें 50% जो अमाउंट था उनका पेमेंट वापस चाहिए। Thinking probably that he would not give way, the representatives of the planters offered to refund to the extent of 25% and to his amazement, Mr. Gandhi took him at his word, thus breaking the deadlock. Amazement means surprise. Took him as at his word means to take someone seriously, and deadlock means an inability to continue. जहाँ पर कोई बात आगे बढ़ ही नहीं पा रही है, so that's called deadlock.
अब उन्होंने सोचा कि he would not give way, कि ये अपने रास्ते से तो नहीं हटेंगे। तो रिप्रेजेंटेटिव ने क्या ऑफर किया, उन्होंने 25% का ऑफर किया कि हम 50% नहीं देंगे, हम 25% रिफंड कर देंगे। एंड टू हिज अमेजमेंट, और ये बात उन्हें बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हुई कि गांधी जी ने उन्हें इस बात को सीरियसली लिया। Mister Gandhi took him at his word, उन्होंने बहुत ही सीरियसली लिया और डेडलॉक को ख़त्म कर दिया। ब्रेकिंग द डेडलॉक मीन्स क्योंकि वो इससे आगे बढ़ ही नहीं पा रहे थे। अगर वो बोलेंगे कि हम 50% नहीं देंगे, गांधी जी बोलेंगे कि हम 50% ही लेंगे, तो इससे बात आगे बढ़ेगी नहीं। इसीलिए गांधी जी रेडी हो गए कि ठीक है, आप 25% उनका रिफंड कर दो। This settlement was adopted unanimously by the commission. Unanimously means without objection. जब सभी किसी एक पर्टिकुलर बात पे रेडी हो जाते हैं, दैट्स कॉल्ड यूनानिमस डिसीजन। तो ये जो डिसीजन था ये यूनानिमस हो गया। Gandhi explained that the amount of the refund was less important than the fact that the landlords had been obliged to surrender part of the money and with it part of their prestige. Prestige means reputation. फिर गांधी जी ने एक्सप्लेन किया अपने साथियों को कि इम्पॉर्टेंट ये चीज़ नहीं है कि हमें कितना रिफंड मिल रहा है, बट जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो ये कि हमने इन लैंडलॉर्ड्स को, इन ब्रिटिशर्स को, इन इंग्लिश मैन को मजबूर कर दिया है कि ये अपने पैसे से कुछ पार्ट सरेंडर करें, चाहे वो 25% ही क्यों ना हो, वो ये देने के लिए रेडी हो गए हैं। And with it part of their prestige, और इसके साथ साथ कि वो हम, हम इंडियंस की रिक्वेस्ट पे झुक रहे हैं नीचे, इसके साथ साथ वो उनकी प्रेस्टीज जो रेपुटेशन है उसको भी वो सरेंडर कर रहे हैं, उसको भी वो एक तरीके से उनकी वो जो रेपुटेशन है वो भी एक तरीके से गिर रही है। तो ये बात बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Therefore, as far as the peasants were concerned, the planters had behaved as lords above the law. जहाँ तक पीजेंट्स की बात थी, प्लांटर्स जो थे, जो इंग्लिश मैन थे, जिनकी ज़मीन थी, वो ऐसे बिहेव करते थे कि वो लॉ से भी ऊपर हैं, भगवान की तरह हैं। Now the peasants saw that he had rights and defenders. Defender means someone who protects people, someone who protects others, जो दूसरों की रक्षा करता है। बट अब किसानों को भी पता चल गया था कि हमारे भी कुछ राइट्स हैं, कुछ अधिकार हैं और हमारे साथ हमारे लोग हैं जो हमें डिफेंड करने के लिए रेडी हैं, हमें सेव करने के लिए रेडी हैं। ही लर्न करेज। अब किसान जो था वो एक वो करेज सीख रहा था कि साहस किस चीज़ का नाम है और ये होना बहुत ज़रूरी है। इवेंट्स जस्टिफाइड गांधीज पोजीशन, और ये सब जो इंसिडेंट्स हुए, जो इवेंट्स हुए, उससे गांधी जी की एक पोजीशन वहां पर जस्टिफाई हो गई, एक पोजीशन बन गई उनकी। Within a few years the British planters abandoned their estates which reverted to the peasants. Abandon करना, किसी चीज़ को छोड़ देना, so they left the estates. कुछ ही सालों में ब्रिटिश प्लांटर्स ने उस जगह को, उन ज़मीनों को छोड़ दिया, which reverted, reverted means returned back, which returned back to the peasant, जो वापस किसानों के पास उनकी ज़मीनें आ गई।
Indigo share cropping disappeared, और Indigo की जो शेयर क्रॉपिंग थी, जो नील की पहले शेयर क्रॉपिंग की जाती थी, वो सब डिसअपियर हो गई। अब किसानों को अपनी ज़मीनें मिल गई, वो अपने मन से किसी भी चीज़ की खेती कर सकते थे। So this was all for today. I hope ये पार्ट आपको समझ में आ गया होगा। रिमेनिंग चैप्टर हम कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching the video. Take care, bye bye.